नाथ मोरे नैनन आगे रहियो,
नाथ मोरे नैनन आगे रहियो,
हरि जी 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 मोरे नैनन आगे रहियो,
नाथ मोरे नैनन आगे रहियो,
नाथ मोरे नैनन आगे रहियो,
हरि जी मोरे नाथ मोरे, हरि जी मोरे नैनन आगे रहियो,
हरि जी मोरे नैनन आगे रहियो,
नाथ मोरे नैनन आगे रहियो,
नाथ मोरे नैनन आगे रहियो,
हरि जी मोरे नैनन आगे रहियो,
हरि जी मोरे नैनन आगे रहियो।
श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव, जिह्वे पिबस्वामृत मेत देव, गोविंद दामोदर माधव। हरि बोल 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 हरि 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 हरि
हरि बोल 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 हरि बोल।
हरि बोल। श्री हरि श्री हरि श्री हरि। तो बस गाया गाया हरि गुण गाया, काल ब्याल सो बाची। एक भरोसो एक बल, एक आस विश्वास, एक राम घन श्याम हित, चातक तुलसीदास। जैसे <clears throat> प्रत्येक यात्रा का अपना एक उद्देश्य होता है। आप चलते हैं कहीं पहुंचने के लिए चलते हैं, मार्ग में कष्ट भी होता है, सुख सुविधा का अभाव भी होता है, फिर भी आप चलते हैं, कहीं पहुंचने के लिए चलते हैं। आज तो बहुत सुविधाएं उपलब्ध हो गई। कभी किसी समय में लोग अथक परिश्रम करके अत्यंत कष्ट सह के तीर्थ की यात्रा किया करते थे, देव दर्शन पाने के लिए, पुण्य प्राप्त करने के लिए। तो यात्रा के कष्टों को देखकर कोई चलना नहीं छोड़ता, और जो चलता है वो आज नहीं तो कल पहुंच भी जाता है। तो प्रत्येक यात्रा का अपना एक गंतव्य भी है, मार्ग में कुछ अनुकूलताएं भी हैं, कुछ प्रतिकूलताएं भी हैं, पर फिर भी जिसे जाना है वो चलेगा और जो चलेगा वो पहुंचेगा। भक्ति की यात्रा भी ऐसी है। सत्संग की कृपा से कभी जीवन में इसका आरंभ होता है। पिछले 4 दिनों से हम इसी चर्चा के माध्यम से प्रयास कर रहे हैं इस भाव को हृदयंगम करने का कि सत्संग की कृपा से, भगवान की कथा की, भगवत गुणानुवाद की, भक्त के भाव की कृपा से जीवन में इस यात्रा का आरंभ होता है। मन उस ओर देखना आरंभ करता है, उस ओर चलना आरंभ करता है। फिर मार्ग में कुछ अनुकूलताएं भी हैं, कुछ प्रतिकूलताएं भी हैं। एक स्थान है जहां पर आकर ये यात्रा अपना विश्राम पाती है, और वो यात्रा, वो विश्राम क्या है? जब भक्ति अनन्या हो जाती है, जब भक्ति सुधन्या हो जाती है। अनन्य हो जाना ये भक्ति का सौभाग्य है। जैसे एक सुंदर स्त्री अति सुंदर वस्त्र और आभूषणों से सुसज्जित हो, लेकिन वो पतिव्रता है या नहीं उसके कुछ विशेष चिन्ह होते हैं, उसी से अनुमान लगाया जाता है कि यह स्त्री पतिव्रता है कि नहीं।
सुंदर से सुंदर वस्त्र हो, सुंदर से सुंदर आभूषण हो, लेकिन माथे पर कुमकुम की बिंदिया ना हो तो श्रृंगार अपूर्ण है। वो उसका सौभाग्य सूचक चिन्ह है। ऐसे भक्ति में सब कुछ हो, लेकिन भक्ति में यदि भाव की अनन्यता ना हो तो फिर भावना अपूर्ण है। जो अनन्यता है वो भक्ति का सौभाग्य सूचक चिन्ह है, वो भक्ति का सौभाग्य है। उसके अभाव में भक्ति सधवा नहीं है, उसके अभाव में भक्ति सौभाग्यवती नहीं है। जब आप आरंभ करेंगे, इसीलिए भगवान ने मंत्र जाप मम दृढ़ विश्वासा, भगवान ने मंत्र जाप को मध्य में रखा। उससे पहले चार चरणों का अनुष्ठान भगवान ने बताया। वो चलते चलते कहीं आप पहुंचेंगे। सत्संग क्या देगा आपको? सत्संग गुरु दे के नहीं दे, लेकिन सत्संग आपको शिष्य जरूर बना देगा। जब आप सुनेंगे और सुनते रहेंगे, गुरु तो नानक को प्रभ भय कृपाला सतगुरु पूरा पाया। जीवन में गुरु के मिलने की जो घड़ी है ना, वो तो प्रभु ने निश्चित की है। उसमें तो ना आप कुछ कर पाएंगे ना कोई और साधन कुछ कर पाएगा। ये अधिकार भगवान ने अपने हाथ में रखा है, क्योंकि गुरु के मिलते ही होता क्या है, गुरु के मिलते ही फिर भगवान को अपने सब अधिकार छोड़ देने पड़ते हैं। गुरु के मिलते ही तो जीव के जीवन में पूर्णता आने लगती है ना। पूर्णता और भाव की पूर्णता ऐसी आती है कि कभी कभी जीव भगवान को बांधने वाला हो जाता है। जो आज तक सर्वतंत्र स्वतंत्र था, बस जीवन में गुरु आया और भगवान को बांधने वाला जीव हो गया। आप देखो, शबरी के जीवन में गुरु आया, शबरी के जीवन में गुरु आया, भाव भावना आई, और शबरी कैसी हो गई कि बन बन भगवान भटक रहे हैं शबरी की कुटिया खोजते हुए। कहां तो कोई भक्त खोजता है, भीतर बाहर जाने कहां कहां खोजता है, और फिर कहां भगवान खोज रहे हैं भक्त को। एक एक से पूछते हैं कि कोई मेरी शबरी की कुटिया बता दो। तो भगवान की स्वतंत्रता तो गुरु के आने से पहले रहती है, इसीलिए भगवान ने भी बहुत शीघ्रता नहीं की, आप भी बहुत शीघ्रता मत करना, पहले चार चरण पूरे करना। सुनते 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 मन पे जो जन्मों से जो परत जमा है जड़ता की, सुनते सुनते धीरे धीरे उसका मार्जन होने लगेगा। यथा यथात्मा परिमृज्यते सौ, कथा मार्जन करती है, करती चली जाएगी। सुनते रहना, सुनते रहना। जिनके श्रवण समुद्र समाना, कथा तुम्हारी सुभग सर नाना। इस प्रकार सुनना, फिर सुनते सुनते मार्जन होने लगेगा, सुनते सुनते आप में शिष्यत्व जगेगा, सुनते सुनते आप में शिष्य होने की योग्यता आएगी कि शिष्य किस प्रकार हुआ जाता है। आपको गुरु करने की शीघ्रता है, शिष्य होने की शीघ्रता नहीं है। इसीलिए गुरु जीवन में आ जाने के बाद भी कहां उन्नति हो पाती है, कहां संसार छूट पाता है, कहां मन विषय छोड़ पाता है, कहां मन संसार का चिंतन छोड़ पाता है।
तो गुरु बनाने की शीघ्रता ना करें, शिष्य होने की चेष्टा हो, शिष्य होने का प्रयास हो। ये जो आप सुनेंगे, मैंने पूर्व भी आपको संकेत किया था कि सुनने का और देखने का संस्कार पड़ता है मन पर। आप केवल आहार मुख से ही नहीं करते, आंख से भी आहार होता है, कान से भी आहार होता है, आंख से भी तो आहार होता है। अजामिल ने आंख से ही तो आहार ठीक नहीं किया और पतन हो गया। बिल्वमंगल आंख से ही तो कुछ कुछ अनुचित आहार कर बैठे और पतन हो गया। जो नहीं देखना चाहिए था एक कुलीन ब्राह्मण को, वो देखा और बस देखते ही उसका संस्कार हृदय पर पड़ा। और आपको बताऊं, विचार में बहुत बड़ी शक्ति होती है। शायद आप भी अपने मन की इस शक्ति से परिचित नहीं है। आपके मन के पास विचार करने की शक्ति है और ये मन के पास बहुत बड़ी शक्ति है। मन ने विचार की शक्ति से ही तो आपको संसार में बांध रखा है। संसार की किसी चीज ने, संसार के किसी व्यक्ति ने, संसार की किसी वस्तु ने, संसार के किसी संबंध ने आपको अपने साथ नहीं बांधा, आपके मन के विचार ने आपको संसार के साथ बांधा है। आप देखिए कितनी बड़ी सत्ता है मन के पास इस विचार की। कितना आपने सुना, आप सुनते हैं, कितना आपने पढ़ा, आप पढ़ते हैं। और कोई भी तो ऐसा नहीं है जिसके पास संसार का कटु अनुभव ना हो, वो अनुभव भी एक और रह जाता है, पढ़ा सुना भी एक और रह जाता है, लेकिन आपके मन में जो संसार का विचार है वो आपको संसार का ही बनाए रखता है। छुड़ाए छूटता नहीं, छूटे तो मन का विचार छोड़ने नहीं देता। मन के पास विचार की इतनी बड़ी सामर्थ्य है। इसलिए तो मैं कहता हूं, यदि कथा में बैठकर, भगवत आराधना में बैठकर, भगवान नाम की उपासना करते हैं जब आप, जिसे आप सुमिरन कहते हैं, उसमें बैठकर जब मन आपको संसार में ले जा सकता है, तो संसार में रहकर मन आपको प्रभु में क्यों नहीं लगा सकता? उसके पास ये सामर्थ्य भी है। लेकिन ये संभव कब होता है? ये संभव होता है जब आपके पास एक युक्ति आती है और युक्ति गुरु देता है, युक्ति गुरु देता है। इसलिए भगवान ने कहा धीरे धीरे आरंभ करना। जब शिष्य होने की योग्यता आ जाए, जब गुरु के चरणों की सेवा निष्काम होकर, अमान होकर करने की योग्यता आ जाए, तब वहां से यात्रा आरंभ करना। गुरु पद पंकज सेवा, तीसरी भक्ति अमान। और फिर जैसे गुरु के चरणों की धूल का स्पर्श होगा, जैसे ही गुरु के चरणों की धूल का स्पर्श होगा, मन आनंदित होगा, मन उत्साहित होगा, मन उल्लसित होगा। और श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधार। और वो मन का मुकुर, मन का दर्पण स्वच्छ करते ही क्या प्रभाव हुआ, क्या परिणाम हुआ? बरनौ रघुवर बिमल जस जो दायक फल चार। तुलसी कहते हैं कि गुरु के चरणों की धूल माथे लगाई, मन का दर्पण साफ हुआ। बड़े भाग में सतगुरु पाया, मन की दुविधा दूर भगाई। जो वस्तु मैं ढूंढी जग में, सो वस्तु घट भीतर पा। हृदय के भीतर वो प्रेम कहीं छिपा था, हृदय के भीतर वो आनंद कहीं छिपा था। और जैसे ही गुरु के चरणों की रज का स्पर्श हुआ, गोस्वामी जी कहते हैं मन आनंदित हुआ। और मन आनंदित हुआ तो क्या कहता है, बरनौ रघुवर बिमल जस, जो दायक फल चार। यहां से होते होते फिर जब गुरु योग्य समझता है, फिर वो जैसे कल मैंने कहा था विराम के क्षणों में कि मंत्र क्या है कि जैसे आपकी वृत्ति को किसी ने जमावन लगा दिया, अब वो गंभीर होने लगेगी, अब वो स्थिर होने लगेगी। अब आप जब चलेंगे, अब जब आप चलेंगे तो उसको छलकने का भय नहीं होगा। भूखा हो ना पेट, भूखा हो पेट तो विचार नहीं करता खाने योग्य है कि नहीं है, स्वच्छ है कि नहीं है, खा बैठता है क्योंकि भूख है। ठीक ऐसे ही क्या है ना, मन को आनंद की भूख है। वो पापी हो, पुण्यात्मा हो, दुरात्मा हो, महात्मा हो, कोई भी हो, सबके मन को आनंद की भूख है, सुख की चाह है। उस चाह में मन विचार नहीं कर पाता कि खाने योग्य है कि नहीं, पाने योग्य है कि नहीं, लेने योग्य है कि नहीं, ले बैठता है, छलक जाता है मन चलते चलते। आप नहीं चाहते फिर भी मन की वृत्ति बिखर जाती है। और बिखरो मन सिमटत नहीं, कीजे कौन उपाय। तो संत कहते हैं साधन को हरि भजन है के सत्संग सहाय। साधन को हरि भजन है के सत्संग सहाय। तो फिर जब गुरु मंत्र रूपी जमावन लगा देता है, एक शायर कहता है कि मन की दौलत हाथ आती है तो फिर जाती नहीं, मन की दौलत हाथ आती है तो फिर जाती नहीं, तन की दौलत छांव है, आता है तन जाता है तन। अपने मन में डूब कर पाजा सुरागे जिंदगी, अपने मन में डूब कर पाजा सुरागे जिंदगी, तू अगर उसका नहीं बनता न बन, अपना तो बन। कम से कम इतना तो करिए, भगवान न मिले ना सही, खुद से तो मिलिए। कहीं आपके जीवन में इस अनंत काल की इस यात्रा का जिसका आप निर्वाह करते आ रहे हैं, और केवल निर्वाह करते नहीं आ रहे, कष्ट पाते आ रहे हैं, थकते आ रहे हैं, श्रमित होते आ रहे हैं। मैंने कई बार उदाहरण दिया कि मां के गर्भ से बाहर आने पर बालक को प्रसन्न होना चाहिए, वो नरकवास से बाहर आया। जठराग्नि का ताप, मलमूत्र की दुर्गंध और उसमें उल्टा टंगा जीव कितना कष्ट पाता है माता के गर्भ में। इसलिए शास्त्र जठरवास को नरकवास कहता है। नरक से बाहर आने पर प्रसन्न होना चाहिए, पर बालक रोता है।
पर बालक रोता है, कोई नहीं हंसा, सब रोते हैं। आते ही जैसे ही संसार की पवन छूती है रोता है। और संत कारण बताते हैं, बोले भीतर कितने भी कष्ट थे, जठराग्नि का ताप था, मलमूत्र विष्ठा की दुर्गंध थी, पर कम से कम भगवान का स्मरण था, कम से कम भगवान का स्मरण था। और जैसे ही संसार की पवन लगी भगवान भूल गए, इसलिए जीव रोया, भगवत विस्मृति हो गई। मैंने पूर्व भी आपसे निवेदन किया था कि जीवन के सब दुखों का केवल एक ही कारण है, एक ही कारण, भगवत विस्मृति हो गई है जीव को, भगवत संबंध की विस्मृति हो गई है। जैसे रोग एक है, फिर औषधि भी एक ही है, दो नहीं है। मेरे सारियां दुखां दा दारू एक पुड़ी राम नाम दी। रोग भी एक है और औषधि भी एक है, और इसका वैद्य भी एक ही है, इसका वैद्य भी एक ही है। कबीर कहता है, सदगुरु ओ महाराज मो पे नाम रंग डार। वैद्य भी एक ही है। इसलिए शरीर की जो प्रकृति है, आपके अंतर्मन की जो प्रकृति है, वो संसार का सेवन करने से बिगड़ जाती है। अब कोई पी ले, कोई ना पीने योग्य वस्तु पी ले तो क्या होगा? सबसे पहला लक्षण क्या होगा? होश में नहीं रहेगा। कहां जाना है, क्या खाना है, क्या कहना है, उससे उसकी विस्मृति हो जाएगी। ऐसे ही संसार का सेवन करते ही, संसार के विषय का सेवन करते ही होता क्या है, जीव होश गंवा बैठता है, बेहोश है। मोह निशा सब सोवनहारा, सोया है जीव। और ये शब्द जगा देते हैं। फिर जब गुरु योग्य समझता है। अच्छा, एक और बात मैं बताऊं कि जल को जमावन नहीं लगाया जाता, उसके लिए दूध चाहिए। उसकी कम से कम आवश्यकता क्या है कि दूध तो हो। तो अभी क्या है, क्षीर और नीर मिल गया है, दूध और पानी मिल गया है। कैसे? मैंने पूर्व भी कहा था, हृदय में राम भी है, हृदय में काम भी है, दोनों है। हृदय में प्रेम भी है, हृदय में कपट भी है। अब वो दोनों मिल गए हैं, वो दोनों मिल गए हैं। और क्षीर और नीर मिल जाए, क्षीर और नीर मिल जाए तो क्षीर एक और कर दे और नीर एक और कर दे, ऐसी योग्यता केवल एक के पास में है, इसे हंस कहते हैं, इसे हंस कहते हैं। और हंस कौन है? कबीर कहता है, पहले ये मन काग था, करता जीवन घात, अब तो मन हंसा भया, मोती चुग चुग खा। पहले ये मन काग था, करता जीवन घात, अब तो मन हंसा भया और मोती चुग चुग खात। संत है जिसके पास, जिसका विवेक जगा है, जिसका विवेक जगा है वो हंस है, वो क्षीर नीर एक और कर देगा। जब सत्संग में जाएंगे तो तुलसी बाबा क्या कहते हैं, सत्संग का प्रसाद क्या मिलेगा? सत्संग का प्रसाद क्या मिलेगा कि सब ही सुलभ सब दिन सब देसा, सेवत सादर समन कलेसा, मज्जन फल पेखिए तत्काला, काक होई पिक बकहू मराला। बोले सत्संग एक ऐसी धारा है जिसमें गोता लगाने से कौवा हंस हो जाता है। पहले ये मन काग था, करता जीवन घात। मैंने पूर्व भी कई बार कहा, हर सांस में आपके पास दो अवसर आते हैं, उसमें जीवन का पतन भी हो सकता है, उसमें भगवत स्मरण भी हो सकता है। हर सांस आपके लिए दो संभावनाएं लेकर आती है, क्या तो जीवन निर्माण कर लीजिए और क्या पतन की ओर आगे बढ़ जाइए, आपको कोई रोकने वाला नहीं है। भगवान ने कर्म करने का अधिकार देकर जीव को कुछ स्वतंत्रता दे दी है, लेकिन जैसे बंदर के हाथ में तलवार थमा दो तो वो क्या करता है, अपने स्वामी की नाक काट देता है। ऐसे जीव के हाथ में स्वतंत्रता आती है और प्रभुता पाए काय मत नाई, उन्माद आता है जीवन में, उन्माद आता है जीवन में। इसीलिए भी जीवन में गुरुजनों का होना बहुत आवश्यक है, इसीलिए जीवन में किसी के अनुशासन का होना बहुत आवश्यक है। किसी की छांव तले रहोगे तो बचे रहोगे, किसी के चरणों की छांव में रहोगे तो बचे रहोगे। मैंने पहले भी उदाहरण दिया था, अर्जुन बनने की योग्यता ना हो कि आपके रथ की डोर द्वारिकाधीश स्वयं अपने हाथ में ले सकें। आप देखो अर्जुन के पास क्या योग्यता थी। मैं अर्जुन का कोई और गुण तो नहीं देख पाता मोटी बुद्धि से, लेकिन एक गुण तो दिखाई देता है। भगवान ने चुनने को कहा कि अर्जुन चुन, एक और मेरी नारायणी सेना खड़ी है जो अपराजेय है, जिसे कोई नहीं हरा सकता, और एक और अकेला मैं हूं, और मैं भी कैसा जो शपथ युक्त हूं कि मैं युद्ध में शस्त्र नहीं उठाऊंगा। अर्जुन के पास कोई योग्यता तो है, भक्ति ने, गुरुजनों की कृपा ने अर्जुन के भीतर की आंख खोली है, सत्संग है अर्जुन के जीवन में, तभी उसका विवेक जगा है। और वो नारायणी सेना नहीं चाहता, वो केवल नारायण को चाहता है। और दुर्योधन भूल जाता है कि ये नारायणी सेना इसीलिए तो अपराजेय है क्योंकि नारायण इसके साथ है, बिना नारायण के नारायणी सेना कैसी। अर्जुन का विवेक तो जगा है, अर्जुन के पास अवसर आया था और भगवान ने अर्जुन को पहले चुनने के लिए कहा था कि अर्जुन पहले तेरा निर्णय, क्योंकि मैंने पहले तुझे देखा है, तो चुन, एक और मैं निहत्था। और जब अर्जुन ने चुना जब अर्जुन ने चुन लिया श्री कृष्ण को, दुर्योधन ने चैन की सांस ली। बोले इससे बड़ा मूर्ख तो मैंने आज तक देखा नहीं, इससे बड़ा मूर्ख नहीं देखा मैंने। और मन ही मन कहने लगा, अर्जुन तुमने तो विजयश्री थाल में सजाकर युद्ध से पहले ही मेरे सामने रख दी। और गोविंद मन ही मन मुस्कुरा रहे हैं। देखो एक बात गांठ बांध लो, हवा के रुख में नैया चलाना आसान होता है, बहती हवा जहां हो उसी रुख में नौका चलाना आसान होता है, और हवा वहीं चलती है जहां कृष्ण खड़े होते हैं। हवा उन्हीं का रुख लेकर चलती है जहां वो हैं। इसलिए जीवन की अनुकूलता खोजने में बहुत झंझट करने की आवश्यकता नहीं है। जीवन की अनुकूलता वही है जहां पर भगवत स्मरण है, जहां पर सत्संग है, सेवा है, सुमिरन है, वहीं पर जीवन की अनुकूलता है। गोविंद मुस्कुरा रहे हैं मन ही मन कि अर्जुन का विवेक जगा है। अर्जुन ने आज ही अपने आप को विजयी घोषित कर दिया। और एक और बात, जैसे दुर्योधन हंसा था अर्जुन पर, ध्यान रखना आप भी जब भजन का मार्ग चुनोगे पहले संसार आप पर हंसेगा, पहले संसार समझेगा कि आपसे बड़ा मूर्ख और कोई नहीं है। पर गाड़ी चली है, देखो पहुंचती कहां है। निर्णय देने में शीघ्रता मत करना, अरे यहां की बात में भी मत आना, और संसार से कोई बहुत अधिक उम्मीद मत करना, बहुत अधिक आशा मत लगाना कि यहां पर आपकी बड़ी जय जयकार हो जाएगी, आप भजन के मार्ग पर चले। हाँ, ढोंग के मार्ग पर चले तो जय जयकार होगी, भजन के मार्ग पर चलोगे तो नहीं होगी, संसार हंसेगा। भरी सभा के बीच में अपमानित भी किया जा सकता है, भरे संसार के बीच में अपमानित भी किया जा सकता है। भक्तों ने बहुत अपमान सहे, और सूरदास तो कहते हैं भक्त बिन कौन सहे अपमान। भक्त के अलावा सहने की योग्यता भी किसमें है? भक्त सहता है, सह लेता है, क्योंकि उसके पास बल है। किसी ने आपको गाली दी, आपने बदले में दो गाली दे दी, क्योंकि आप थोड़े सबल हैं, लेकिन ये आपका बल नहीं है। शास्त्र बताता है, जैसे कल मैंने आपसे कहा था कि संसार कभी बाधा नहीं है। अरे तपस्वी तो तन को तपाता है, संसार में रहकर तो मन को तपाने का अवसर मिलता है। किसी ने आपका अपमान किया, आप उत्तर दे सकते हैं, लेकिन आप नहीं देते। ये आपके मन का तप है, ये आपकी वाणी का तप है। आप ये ना समझिएगा कि आपके हाथ कुछ नहीं आया। आपकी सहनशीलता बढ़ी, आपकी उदारता बढ़ी, आप भीतर से सुंदर हो गए, आप भीतर से समृद्ध हो गए।
और मैं आपसे निवेदन कर रहा था कि कोई रोकेगा नहीं आपको, भगवान ने आपको स्वतंत्र कर दिया, चुनने के लिए आपको चुन लिया, दे दिया आपको अधिकार कि एक और तीन लोक की संपदा है और एक और अकेले भगवान खड़े हैं, कुछ नहीं उनके पास में, आप चुनिए। और चुनना भी कब है? युद्ध में जाने से पहले चुनना है, बाद में नहीं। इसीलिए कल मैंने कहा था ना, जिंदगी खत्म होती है तो फिर जीने का ढंग आता है, लेकिन तब लाभ नहीं है। चुनना है तो इस संसार के युद्ध में कूदने से पहले चुनिए आपको क्या चुनना है। आपको अकेले कृष्ण चाहिए या आपको सब संपदा चाहिए? और इस मैं तो कहता हूं जिनकी शास्त्र में निष्ठा नहीं है, जिनकी शास्त्र में निष्ठा नहीं है, जैसे आजकल हुआ क्या कि स्कूलों में पढ़ाया जाता है कि रामायण महाभारत क्या है, माइथोलॉजी है। ये काम किसने किया? ये काम अंग्रेजों ने किया। मैं कई बार इस पर विचार करता हूं कि देखो, भारत में हजारों सालों से आक्रमणकारी आते रहे, कभी तुर्क आए, कभी अफगान आए, कभी मुगल आए, उन्होंने भारत को रौंदा, लेकिन कोई भी भारतीय उनके जैसा बनना नहीं चाहता, कोई भी भारतीय उनके जैसा बनना नहीं चाहता। अंग्रेज आए, उन्होंने मंदिर नहीं तोड़ा, अंग्रेजों के समय में एक भी मंदिर नहीं टूटा। अंग्रेजों ने मंदिर नहीं तोड़ा, उन्होंने मंदिर बनाने की भावना को समाप्त करने का प्रयास किया। उन्होंने देख लिया कि मंदिर एक टूटेगा तो दूसरा बनेगा, उन्होंने मंदिर बनाने की भावना समाप्त कर दी। ये कोई बहुत पुराना शब्द नहीं है शब्दकोश में, जिसको आप माइथोलॉजी कहते हैं। और माइथोलॉजी में पहला शब्द क्या है? मिथ। माने इसमें संशय है कि ये ठीक है कि नहीं है, ये था कि नहीं, ये हुआ भी था कि नहीं। और मैं तो कहता हूं नहीं आती आपकी बुद्धि में, आपके पास इतना विवेक नहीं है, आपके पास इतनी विचार शक्ति नहीं है, क्योंकि शास्त्र की बात समझने के लिए इंटेलिजेंस नहीं, इंटेलेक्ट चाहिए, बुद्धि नहीं, प्रज्ञा चाहिए। शास्त्र क्या कहना चाह रहा है इसे समझने के लिए बड़ा तीव्र विवेक चाहिए। नहीं है आपके पास तो मैं कहता हूं कहानी समझ के ही सुन लीजिए, तो भी महाभारत की कहानी आपको सिखाती है। कछुए और खरगोश की कहानी आपको अंत में यही तो सिखाती है कि slow and steady wins the race. उस बड़ी लंबी कहानी से इतना तो सीखा आपने कि धीरे धीरे चलिए आप जीत जाएंगे, संभल संभल के पग धरिए। तो ऐसे ही महाभारत की इस कहानी से इतना सीख लीजिए कि संसार के युद्ध में कूदने से पहले आपको अवसर दिया जाएगा चुनने का कि आप एक और अकेले भगवान हैं और दूसरी ओर सारा संसार है, आपको क्या चुनना है। युद्ध में प्रवृत्त हो जाने के बाद फिर तो एक बात की प्रतीक्षा करिएगा, या तो आपकी विजय होगी और या आपकी पराजय होगी। और मैंने भगवान के अतिरिक्त आज तक किसी को विजयी होते देखा नहीं।
आज तक भगवान के अतिरिक्त कोई विजयी हो नहीं पाया, चाहे किसी ने कितना भी प्रयास किया। एक मैंने तो उदाहरण देता हूं, कई बार गेंद उछालोगे ना, थोड़ी ऊंची जाएगी लौट आएगी, और जोर से उछालोगे और ऊंची जाएगी लौट आएगी, पहलवान उछाल देगा भैया और ऊंची चली जाएगी लौट आएगी। दो बात पक्की है, लौट कर आएगी और आसमान नहीं छुएगी, लौट कर आएगी। ऐसे ही भगवान के आश्रय के बिना जो करोगे कितनी ऊंचाई पर पहुंच जाओगे, दो बात याद रखना, एक तो जन्म और मरण से मुक्त नहीं होगे और लौट कर यहीं आओगे। ये दो बात निश्चित रखना, भगवान की भक्ति के बिना आप कितनी ऊंची छलांग लगा लीजिए, कोई चुनौती नहीं दे सकता इस त्रिकाल सत्य को, इस त्रिकालाबाधित सत्य को कि आप लौट कर आएंगे, दुख का अंत नहीं होगा। एक ही अवस्था, एक ही व्यवस्था भगवान की है। मनवे भजन कर गोविंद दा। और आपको थोड़ी देर पहले मैंने कहा कि मन के पास विचार करने की एक शक्ति है, लेकिन जब एक मन भांति भांति के विचार करता है तो शक्ति क्या है, ऊर्जा क्या है, बिखर जाती है। जैसे आपका एक मन